हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने channel Murari Aspirant of UPSC में स्वागत है। आज हम फिर से भारतीय राज व्यवस्था से कुछ ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न को लेकर आया हूं जो कि पिछले कुछ वर्षों में पूछा गया है और आगे के लिए ये बहुत इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे कि आपके भाई को सपोर्ट मिले, और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें जिससे कि उनको भी मदद मिले। तो दोस्तों, आशा करता हूं आप लोग हमें सपोर्ट ज़रूर करेंगे। तो चलते हैं अपने प्रश्नों की ओर। आज का पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में नागरिकता संबंधी प्रावधान किए गए हैं? ऑप्शन ए अनुच्छेद एक से चार, ऑप्शन बी अनुच्छेद पाँच से ग्यारह, ऑप्शन सी अनुच्छेद बारह से पैंतीस और ऑप्शन डी अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन। दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अनुच्छेद पाँच से ग्यारह। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान निम्नलिखित में से कौन सी नागरिकता प्रदान करती है? ऑप्शन ए एकल नागरिकता, ऑप्शन बी दोहरी नागरिकता, ऑप्शन सी उपर्युक्त दोनों और ऑप्शन डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। दोस्तों, इस प्रश्न का उत्तर आशा करता हूँ आप लोगों को पता होगा। अगर पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगला प्रश्न है, भारतीय नागरिकता नहीं प्राप्त की जा सकती है। ऑप्शन ए जन्म द्वारा, ऑप्शन बी देशीयकरण द्वारा, ऑप्शन सी किसी भूभाग में सम्मिलन द्वारा और ऑप्शन डी भारतीय बैंक में धन जमा करके। दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी भारतीय बैंक में धन जमा करके भारतीय नागरिकता नहीं प्राप्त की जा सकती है। अगला प्रश्न है, भारत में रहने वाले ब्रिटिश नागरिक दावा नहीं कर सकता है। ऑप्शन ए व्यापार और व्यवसाय की स्वतंत्रता का अधिकार, ऑप्शन बी विधि के समक्ष समता का अधिकार, ऑप्शन सी जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की सुरक्षा का अधिकार और ऑप्शन डी धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार। दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए व्यापार और व्यवसाय की स्वतंत्रता का अधिकार। अगला प्रश्न है, किस देश में दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार किया गया है? Option A Bharat, option B Canada, option C Australia और ऑप्शन डी संयुक्त राज्य अमेरिका। दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी संयुक्त राज्य अमेरिका। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान का भाग तीन संबद्ध है। ऑप्शन ए राज्य के नीति निर्देशक तत्वों से, ऑप्शन बी मूल कर्तव्यों से, ऑप्शन सी मूल अधिकारों से और ऑप्शन डी नागरिकता से।
दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मूल अधिकारों से। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद छुआछूत उन्मूलन से संबंधित है? ऑप्शन ए अनुच्छेद चौदह, ऑप्शन बी अनुच्छेद पंद्रह, ऑप्शन सी अनुच्छेद सत्रह और ऑप्शन डी अनुच्छेद अठारह। दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अनुच्छेद सत्रह। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद व्यक्ति के विदेश यात्रा के अधिकार को संरक्षण प्रदान करता है? ऑप्शन ए चौदह, ऑप्शन बी उन्नीस, ऑप्शन सी इक्कीस और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अनुच्छेद इक्कीस जो है व्यक्ति, किसी भी व्यक्ति को विदेश यात्रा के अधिकार को संरक्षण प्रदान करता है। अगला प्रश्न है, मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? अनुच्छेद सत्रह, अनुच्छेद उन्नीस, अनुच्छेद तेईस और अनुच्छेद चौबीस। दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अनुच्छेद चौबीस। अगला प्रश्न है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार संविधान के किन अनुच्छेदों में वर्णित है? ऑप्शन ए अनुच्छेद चौदह से अठारह, ऑप्शन बी अनुच्छेद उन्नीस से बाईस, ऑप्शन सी अनुच्छेद तेईस से चौबीस और ऑप्शन डी अनुच्छेद पच्चीस से तीस। दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अनुच्छेद पच्चीस से तीस। अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा सिखों द्वारा कृपाण धारण करना धार्मिक स्वतंत्रता का अंग माना गया है? ऑप्शन ए अनुच्छेद चौबीस, ऑप्शन बी अनुच्छेद पच्चीस, ऑप्शन सी अनुच्छेद छब्बीस और ऑप्शन डी अनुच्छेद सत्ताईस। दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अनुच्छेद 25 के तहत सिखों द्वारा कृपाण धारण करना धार्मिक स्वतंत्रता का अंग माना गया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित मौलिक अधिकारों में से किसे डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान का हृदय एवं संविधान का हृदय एवं आत्मा की संज्ञा दी? ऑप्शन ए धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, ऑप्शन बी संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ऑप्शन सी संपत्ति का अधिकार, ऑप्शन डी शिक्षा का अधिकार। दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी संवैधानिक उपचारों का अधिकार। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान के तहत निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक अधिकार नहीं है? ऑप्शन ए समता का अधिकार, ऑप्शन बी स्वतंत्रता का अधिकार, ऑप्शन सी नागरिकता का अधिकार और ऑप्शन डी शोषण के विरुद्ध अधिकार। दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर आप लोगों को कमेंट करके बताना है कि इसका कौन सा आंसर होगा, कमेंट में ज़रूर लिखें। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुसार संपत्ति का अधिकार क्या है? ऑप्शन ए मूलभूत अधिकार, ऑप्शन बी विधिक अधिकार, ऑप्शन सी दोनों और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, विधिक अधिकार। अगला प्रश्न है, किसी न्यायालय अथवा न्याय न्यायाधिकरण के आदेश को रद्द करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी रिट जारी की जाती है? ऑप्शन ए परमादेश, ऑप्शन बी प्रतिषेध, ऑप्शन सी अधिकार परीक्षा और ऑप्शन डी उत्प्रेषण। दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उत्प्रेषण। ऑप्शन डी उत्प्रेषण। आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें जिससे कि उनको भी मदद मिल सके। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल हमारे चैनल को सपोर्ट करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें और सब्सक्राइब करके बेल आइकन के घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं जिससे कि हमारी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। Thank you.